हे फ्रेंड्स तो क्विक अपडेट में बात कर लेते हैं नेटफ्लिक्स की सारी मार्वल की सीरीज़ के बारे में, जो कि अब ऑफिशियली नेटफ्लिक्स पर बिल्कुल भी नहीं अवेलेबल है। हालाँकि कंटेंट नेटफ्लिक्स वालों के साथ डिज्नी वालों ने मिलकर बनाया था, जिस टाइम की सिचुएशन पूरी तरीके से अलग थी। लेकिन उस सीरीज़ की सक्सेस को देखते हुए डिज्नी वालों ने अपनी तरफ़ से अपना दिमाग लगाया और आज उनके पास खुद का एक स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है, जिसे हम डिज्नी प्लस के नाम से जानते हैं। बाकी बॉब आगर की की गई कंफर्मेशन के हिसाब से ये बात भी हमें बहुत ही अच्छी तरीके से समझ आ जाती है कि डिज्नी वाले मार्वल के कंटेंट को लेकर बहुत ही ज़्यादा सीरियस है। और हाँ स्टार के यूनिवर्स को भी, जिसे वो लोग दूसरे किसी भी प्लेटफॉर्म को बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं करना चाहते। और अब ऐसा ही हुआ है, जिसमें अब ऑफिशियल कंफर्मेशन इस सारे के सारे नेटफ्लिक्स के मार्वल शो की डिज्नी प्लस पर आने की कर दी गई है, जिसके लिए फैंस को फ़िलहाल तो ज़्यादा वेट नहीं करना है, क्योंकि ये सभी शोज़ जिनमें एजेंट ऑफ़ शील्ड भी शामिल है, वो सभी 16 मार्च से डिज्नी प्लस पर दिखाई देंगे। और किन किन कंट्रीज़ में इन्हें ग्रीन लाइट दी गई है, वो नाम यूएस, कनाडा, यूके, इसराइल, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसी कंट्री का है। बाकी बात रही एशिया यानी कि इंडिया के रिलीज़ होने की तो उस पर भी जल्द अपडेट निकल कर आ जाएगी या फिर हो सकता है कि इसी 16 मार्च के दिन इस कंटेंट को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर भी रिलीज़ कर दिया जाए, जिस पर और भी कई सारी डिटेल्स है, जिसे मैं अपने मेन चैनल पर कवर करूँगा। क्योंकि अब इस क्विक अपडेट में इतना ही, आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए। बाकी मैं हूँ अजीज शेख, मिलूँगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.